चलो रंग भरना सीखते हैं इन अद्भुत रंगीन क्रियोंस के साथ जामुनी चलो देखें इसके अंदर क्या है वा इतनी सारी गंबॉल हमारा पहला सर्प्राइज है स्लैब ब्रेसलेट जो कि ट्रक के आकार का है चलो इसे सीधा करते हैं ताकि इसे पहन सकें ये स्लैब ब्रेसलेट है इसलिए इसे पटक कर पहनते हैं ऐसे हाँ अच्छा है लगता है एक और सर्प्राइज है सिरो देखते हैं ये जामुनी गेंद है और इसके अंदर सोड़े वाली बिल्ली है चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं कि हमें क्या मिला है इसे थोड़ा दबा कर खोलना पड़ेगा लगता है हमें कोला वाली बिल्ली मिली है और इसका नाम है किटी कोला ये है बिल्ली सोड़े के हाकार में हरा चलो देखते हैं कि हर एक रियोन में क्या है मुझे कुछ महसूस हो रहा है ये तो छोटा स्कूटर है लगता है इसमें कुछ अधूरा है इसे ड्राइवर चाहिए देखो ये हेलो किटी का दोस्त करोपी है और ये हमारे स्कूटर का ड्राइवर है देखो ये कितना प्यारा है अगर उसे प्यास लगती है तो इसलिए उसके पीछे नारियल पानी है चलो इसे भेजो अभी इसके अंदर एक और सर्प्राइज बाकी है चलो देखते हैं ये है हरा प्लेडो चलो इससे कुछ बना कर देखते हैं पहले इसे चप्टा कर लेते हैं इसके लिए हमें एक बेलन चाहिए अब हमारा प्लेडो चप्टा हो गया डाइनसौर कटर डाइनसौर हड्डिया चलो अब फालतू प्लेडो को हटा दो अब हमारा डाइनसौर देखो देखो ये टी रेक्स है चलो अब प्लेडो को रख देते हैं ताकि ये सूख ना जाए लाल चलिए देखते हैं कि लाल प्लेवन में क्या है लगता है यहां कुछ बढ़ा है वा उसे देखो ये है फ्रेटनेट माइटी एक्स्प्रेस ट्रेन रेस्क्यू टीम से इसके उपर घुमावदार बाजू है जो बचावकारे में साहता करती है चलिए फ्रेटनेट को रेल गाड़ी का ट्रेक देते हैं अब हम देख सकते हैं कि वो क्या कर सकता है ये गया फ्रेटनेट भारी होने के साथ साथ तेज भी है बहुत बढ़या नेट तुम्हारा मिशन पूरा हुआ अब हम रेल ट्रेक को हटा देंगे और देखते हैं कि अगला सर्प्राइज क्या है अरे वाँ ये तो लाइटनिंग मैक्वीन है पुल बैक रेस कार चलो अब इसे पीछे धकेलते हैं और देखते हैं कि ये क्या करता है अरे वाँ वो गम बॉल्स लाइटनिंग में क्वीन के आगे कुछ भी नहीं है पीला चलो देखते हैं कि पीले क्रियान में क्या है ये है क्रूस रमी रेज लाइटनिंग में क्वीन के साथ रेस लगाने के लिए ये पानी वाले खिलोने हैं इसलिए इनके साथ पानी में खेलते हैं पीछे धकेलो और फिर यहां भेज दो वा, ये रेस कार तो तैर रही है पानी में चला कर तो बहुत मजा हरा है अच्छी बात ये है कि टैंक में कोई मचली नहीं है नहीं तो बहुत धर लगता और अब आखरी चक्कर ठेहरो वो हलक दिशाओं में जा रहे हैं यहाँ अब ठीक है वा ये बढ़िया था लगता है इन्हें बहुत मज़ा आया पर पीले क्रेयोन में अभी एक और सर्प्राइज बाकी है चलो देखते हैं क्या है अरे ये क्या हो सकता है ये पीला केला है चलिए केले को छील कर देखते हैं कि इसमें क्या है मुझे इसके अंदर चार अलग-अलग टुकड़े दिख रहे है पहले टुकड़े पर किटी लिखा है इसमें कोई पशू होगा क्या तुम्हारे घर में बिल्ली या कुता है अगर है तो उनका नाम क्या है यह सोने का चमकदार पीज कितना अच्छा लग रहा है इस पर लिखा है मॉमी मॉमीज खास होती है और केले परिवार का अगला सदस से है डैडी और यह डैडी बनाना मैन है इसे तीन बर तेज बोल क्या है और गंबॉल हम जानते थे कि यह होंगी चलिए देखते हैं कि इसके अंदर कौन सा सर्प्राइज है यहां कुछ है मुझे महसूस हो रहा है यह मुझे मिल गया हम यह बीनी बू स्काई है पाप पट्रोल से स्काई उचा उड़ने वाला पाप है और यह हवाई बचा में मदद करती है चलिए देखते हैं क्या गुलाबी क्रियोन में अभी भी कुछ बचा है यह अंडे जैसा लग रहा है हाँ वो ही है यह हैचिमल अंडा है और इस पर बैंगनी दिल बना है आईए देखते हैं कि इसके अंदर क्या है मुझे कुछ हरे रंग का दिखा पर पत के शाली है हमने सभी छोटे क्रियोन खोल लिए और अब बारी है बड़े नीले क्रियोन की कैसे हो नीले क्रियोन मैं तुम्हें अपने अंदर दिखाए बिना नहीं रह सकता हाँ हम भी देखना चाहते हैं लगता है इसके अंदर और भी चीज़े होंगी क्योंकि यह बहुत बड़ा है हो देखो हमारा पहला सर्प्राइज है वुट्जीज बेबी ब्लाइंड बॉक्स इसमें बहुत सारे जानवर हो सकते हैं धिवबा गाहें गिलहरी चलिए देखे हमें क्या मिला यह चुटा बैग है इसके अंदर बेबी हो सकता है मैं और इंतिजार नहीं कर सकता बताओ इसके अंदर कौन सा जानवर हो सकता है यह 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 तो किटी है क्या तुम सही थे देखो इस पयारे बिल्ली के बच्चे को इसका नाम है लैला और ये ब्लाइड बॉक्स इसके लिए बिस्तर का काम करेगा है ना कितना प्यारा लगता है ये भूकी है इसे थोड़ा दूद देते है लो पेट भर गया अब ये थोड़ी दिर सो सकती है और नीले क्रेयोन में हमारा अगला सर्क्राइज है लिटल स्लूट का देखना पहियों को दबाने के बाद क्या होगा इसमें बतियां जलती हैं और आवाजे आती हैं बहुत सुन्दर और दर्वाजे सचमुष खुलते हो और बंद होते हैं वाज ये तो बहुत शाहंदार है चलो अब इस नीली गाड़ी को थोड़ी गेरी के लिए बंद कर देते हैं अरे इससे जाते देखो चलिए देखते हैं क्या आभी भी क्रेयोन में कुछ बचा है यहाँ है ये एक क्यूब है जिस पर सूपरमैन बना है बहुत बढ़िया मुझे लगता है इसमें जरूर कुछ होगा चलो इससे खोल कर देखते हैं वाँ दुनिया में क्या रखा है लगता है ये गुडिया के टुकणे हैं बता सकते हो ये कौन है चलो इससे जोड़ कर पता लगाते हैं ये कोई भी हो पर इनकी ड्रेस बहुत सुन्दर है इनके बालों पर स्नोफलेक है क्या ये कोई संकेत देते हैं ये इनका चेहरा है पर ये Elsa है Frozen से All of the Snowman के साथ मुझे यकीन है कि तुम जानते थे है ना इनकी नीली क्रिस्टल की ड्रेस है जिसके पीछे ये केप लगा है जैसे फिल्मों में दिखाते हैं बहुत सुन्दर फोटो खिचवाने वाली आकृती अब हमने सारे सर्प्राइस देख लिए है गम बॉल को ऐसे छोड़ देना थोड़ा शर्मनाक होगा तो साहेता के लिए बुलाते हैं रॉकी को नए रीसाइकल ट्रक के साथ तो सबसे पहले शुरू करते हैं जामुनी गम बॉल के साथ और अब रॉकी का मन पसंद रंग हरा और थोड़ा बहुत लाल भी और पीला भी थोड़ा गुलाबी और आखिर में नीला चलिए रीसाइकलिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या मिलता है वाह क्या बहुत है हमें दो कांच के रंगीन क्यूब मिले जिसमें आप आर पार देख सकते हो यहां है नीला पीला और लाल क्या इससे हम रंगों को मिला सकते हैं? चलो देखें नीली और लाल से क्या बनता है? जामुनी वाह अब नीला और पीला ये बनाते हैं हरा आखिर में पीला और लाल वहा इन्होंने नारंगी बनाया रंगों को सीखने का ये सही तरीका है मुझे खुशी है हमने इसे री साइकलिंग से बनाया मदद के लिए धन्यवाद दोस्तों मैंने सब फेला दिया और मज़े किये अगली बार मिलेंगे